मुझे विश्वास नहीं था कि इस रेसिपी का टेस्ट इतना अच्छा आएगा और मन में ऐसा हो रहा था कि काश ये मैंने पहले ट्राई की होती, ये इतनी स्वादिष्ट थी। आज मैं आपके लिए एक ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जो खाने में तो मीठी है, पर ना तो ये केक है और ना मिठाई, बहुत ही डिफरेंट इसका टेस्ट आता है। तो इस वीडियो को आप बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो को पूरा देखें और इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। इस स्पेशल रेसिपी को तैयार करने के लिए एक कप हमें लेना है चावल का आटा। आप इसके जगह पे चाहें तो गेहूं का आटा ले सकते हैं, पर ऑथेंटिकली अगर आप चावल के आटे से बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। इसी के साथ हमें लेनी है आधा कप जितनी सूजी। ये 90 ग्राम के करीब सूजी है, ये फ़ाइन सूजी है, इसे हम ऐड कर देते हैं। अगर आपकी सूजी बहुत ज़्यादा मोटी है तो आप उसे ग्राइंड कर सकते हैं। सूजी हमने ऐड कर दी है। इसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे और अच्छे से इसका एक घोल तैयार करेंगे। तो अभी हम डेढ़ कप पानी डालेंगे, ज़रूरत के हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। सूजी जो है पानी को ज़्यादा एब्जॉर्ब करती है, इसीलिए हम पानी डाल देते हैं अच्छे से। इसके बाद हम इसे मिक्स कर लेते हैं। बिल्कुल स्मूथ सा एक घोल बना के हम तैयार कर लेंगे। तो लगातार आप चलाते रहें और इसमें गुठली वगैरह ना पड़े, इतना आप इसे मिक्स करें। अच्छे से मिक्स करने के बाद ये जो हमारा घोल है तैयार हो गया है। इसे हम 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ेंगे ताकि जो सूजी है और चावल का आटा है वो थोड़ा सा फूल जाए। इधर हम ले लेते हैं अलग से पैन और इसमें एक चम्मच घी डाल देते हैं। थोड़ा सा ही घी डालना है। इसमें आप अपने पसंद के ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दें। जैसे मैंने यहाँ पे नारियल, Pumpkin seeds लिए हैं, साथ ही में किशमिश, काजू और बादाम है। ड्राई फ्रूट्स आप अपने पसंद से भी ले सकते हैं। इन्हें आपको हल्का सा रोस्ट कर लेना है ताकि इनमें घी का स्वाद आ जाए और ड्राई फ्रूट में बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाएगा। तो बस एक ही मिनट लगा है इनको रोस्ट करने में। इन्हें हम साइड में रख देते हैं और अब बढ़ते हैं आगे के प्रोसेस में। इधर हम गुड़ को मेल्ट कर लेंगे। इसमें गुड़ की ज़रूरत होती है। अगर आप चाहें तो चीनी ले सकते हैं, लेकिन गुड़ से बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा बनता है। फिर इसमें हम डाल देते हैं इतने गुड़ में आधे कप जितना पानी। सारी चीज़ों का मेज़रमेंट आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। इसके बाद हम इसे मिक्स कर लेते हैं और गुड़ को हमें अच्छे से पानी के साथ में घोल लेना है। तो ये सारा हम प्रोसेस कर रहे हैं। उधर हमारा जो घोल है ना वो तैयार हो रहा है। तो बस घोल को रखे हुए भी 10 मिनट से ऊपर हो गए हैं। अब हम घोल की तरफ चलते हैं जो हमने तैयार कर लिया था। इसे रखे हुए 10 मिनट हो गए हैं। तो इसमें हम पानी डाल देते हैं। जो हमने गुड़ को मिलाया था ना, घुलाया था पानी में, वो आपको ऐड कर देना है। छान के डालें, जो भी इम्प्योरिटीज़ है वो छलनी में आ जाएंगी। इसके बाद हम इसमें एक दो चुटकी जितना नमक डालेंगे, बस फ्लेवर को इन्हेंस करने के लिए, इससे ज़्यादा नहीं डालें। इसके साथ ही हम डाल देते हैं Fennel seeds यानी कि सौंफ। सौंफ से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आपको सौंफ नहीं पसंद है तो आप उसे स्किप कर सकते हैं। फिर इसमें डाल देते हैं Dessicated coconut यानी नारियल का बुरादा। अगर आपके पास नारियल है तो आप उसे कद्दूकस करके थोड़ा सा डाल सकते हैं।
इस मैंने यहाँ पे नारियल का बुरादा लिया है। इसे आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है और जो हमने गुड़ वाला पानी डाला है उसकी वजह से जो ये बैटर है इस तरह का पतला हो गया है और पतला ही बैटर चाहिए हमें। इसी के साथ लास्ट में हमें डालना है Baking soda. तो गुड़ को मेल्ट करते समय आप ज़रूरत से ज़्यादा पानी भी ना डालें। अच्छे से सोडा को आपको मिक्स करना है लास्ट में। और इसके बाद ये जो बैटर की कंसिस्टेंसी आप चेक कर लें, इसी तरह की रहनी चाहिए, काफ़ी पतली है। इधर आपको छोटा बर्तन लेना है, जैसे मैंने छोटी कढ़ाई ली है, आप कोई पैन ले सकते हैं। इसमें आपको Desi ghee डाल देना है। Desi ghee थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे, आप कम भी कर सकते हैं। इसमें आपको ये सीधा ये जो हमारा घोल था वो डाल देना है और गैस को एकदम लो ही रखना है इस प्रोसेस में। इसके बाद ये जो हमने ड्राई फ्रूट्स रोस्ट किए थे आपको ऊपर से ऐसे गार्निश कर देने हैं। और मैं यहाँ पे ना थोड़ी खसखस भी गार्निश कर रही हूँ, इससे ये काफ़ी दिखने में अच्छा लगता है और खाने में भी। तो मैंने खसखस भी ऐड की है। इसके बाद हम इसे कवर करेंगे और अच्छे से पक जाने देंगे। और ये पक ही रहा है, ये बेक नहीं हो रहा है, तो इसे हम 15 से 20 मिनट के लिए पकने देते हैं लो फ्लेम पे। ध्यान रखिए गैस को आपको एकदम लो रखना है। तो ये हमारा जो रेसिपी है तैयार हो गई है। इसे आप चेक कर सकते हैं नाइफ़ डाल के। नाइफ़ देखिए ड्राई निकल रहा है, तो ये अच्छे से पक गया है। इसे आपको थोड़ा सा ठंडा करना होगा, लेकिन मैंने यहाँ इसे गरम-गरम में ही निकाल लिया है। तो आपको निकालने के लिए क्या करना है, प्लेट लेनी है और इस तरह से इसे पलट लेना है और ईज़िली निकल जाएगा। ये देख सकते हैं आप कितना आसानी से निकल गया है। इसके बाद आप इसे अपने पसंद के पीसेस में कट कर सकते हैं। और ये थोड़ा सा डेंस बनता है, लेकिन खाने में इसका जो फ्लेवर है और जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है। खाते समय आपको ऐसा फील होगा ना तो ये केक है ना ही ये कोई मिठाई है, बिल्कुल अलग ही टेस्ट आएगा आपको। अगर आपने कभी उड़ीसा का poda pitha खाया है ना तो आपको समझ में आएगा इसका टेस्ट उसे बहुत मिल रहा है, क्योंकि ये उसी से इंस्पायर है। इसे मैंने अपने तरीके से बनाया है। खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, एक बार तो आप ज़रूर ट्राई करें। और बनाना तो बहुत ही आसान है। अगर रेसिपी पसंद आए तो उसे लाइक ज़रूर करें।
पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक शेयर ज़रूर किया करें और आपके इस सपोर्ट के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। अभी के लिए बाय।